आर्मी ही मेरी लाइफ है।
Sam is here.
Vicky Kaushal की much awaited film Sam Bahadur का टीजर रिलीज हो चुका है। sam bahadur फिल्म के टीजर में हमें देखने को मिलता है vicky kaushal एक इंडियन आर्मी के किरदार में नजर आते हैं। टीजर देखने में बहुत ही इंटरेस्टिंग नजर आता है, जो देखने में बहुत ही जबरदस्त लगता है। vicky kaushal दमदार अंदाज में डायलॉग डिलीवरी देते हुए नजर आते हैं। टीजर में हमें देखने को मिलता है vicky kaushal अपने सोल्जर्स को जंग लड़ने के लिए प्रोत्साहित करते हैं और बाद में कुछ सोल्जर्स लड़ते हुए घायल हो जाते हैं। sam bahadur टीजर में हमें पॉलिटिक्स और आर्मी ऑफिसर के बीच तनाव देखने को मिलता है और उस बीच vicky kaushal यानी सैम मानेकशॉ सोल्जर्स को होने वाले जंग के लिए ट्रेनिंग देना जारी रखते हैं। और टीजर में हमें दिखाया जाता है किस तरह sam bahadur अपनी पूरी जिंदगी अपने देश के लिए और इंडियन आर्मी के लिए बहुत सी चीजें सेक्रीफाइस कर देते हैं। vicky kaushal की sam bahadur फिल्म में सैम मानेकशॉ की पत्नी का किरदार Sanya Malhotra निभा रही हैं और भारत की पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी का रोल Fatima Sana Shaikh निभा रही हैं। vicky kaushal की sam bahadur एक बायोपिक ड्रामा फिल्म होने वाली है, जिसमें vicky kaushal भारत के पहले फील्ड मार्शल सैम मानेकशॉ पर आधारित बायोपिक फिल्म लेकर आ रहे हैं। टीजर को देखने के बाद दर्शकों के बीच sam bahadur फिल्म को देखने का एक्साइटमेंट और भी बढ़ गया है। sam bahadur फिल्म में vicky kaushal का लुक, उनका एक्सप्रेशन, फौजी एटीट्यूड से लेकर डायलॉग डिलीवरी तक सैम मानेकशॉ के किरदार में खुद को ढालने के लिए vicky kaushal ने कड़ी मेहनत की है। आपको बता दें कि sam bahadur फिल्म की कहानी भारत के पहले फील्ड मार्शल सैम मानेकशॉ के जीवन पर आधारित है। सैम मानेकशॉ ने 1971 के भारत पाकिस्तान युद्ध में भारतीय सेना को जीत दिलाई थी, जिसके बाद बांग्लादेश का निर्माण हुआ था। vicky kaushal की sam bahadur बायोपिक फिल्म को meghna gulzar ने डायरेक्ट किया है। sam bahadur फिल्म 1 दिसंबर 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज होने जा रही है। दोस्तों, vicky kaushal की sam bahadur फिल्म को सिनेमाघरों में देखने के लिए आप कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और बॉलीवुड से जुड़ी खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।